जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ हरितालिका तीज व्रत के बारे में या तीजा व्रत के बारे में। बहुत सारी बहनें दो इस व्रत का बेसब्री से इंतज़ार करती हैं, क्योंकि एक साल के बाद जिस प्रकार से करवा चौथ का व्रत रखा जाता है उसी प्रकार से हरितालिका तीज व्रत जो है वो रखा जाता है। जो करवा चौथ व्रत होता है उसमें रात्रि में भोजन जो है वो कर लिया जाता है, लेकिन जो हरितालिका तीज व्रत होता है उसमें रात्रि में भी कुछ नहीं खाया जाता है। इसका जो पारण है वो अगले दिन होता है। जैसे कि छः तारीख को, छः सितंबर को दिन शुक्रवार को इस बार जो हरितालिका तीज व्रत है वो किया जाएगा और सात तारीख को दिन शनिवार को जो हरितालिका तीज व्रत का पारण है वो किया जाएगा। तो ये जो व्रत है एकदम से निराहार निराजली जो है वो रखा जाता है। अब बहुत सारी बहनें जो इस व्रत को पहली बार करना चाहती हैं या पहले से ही कर रही हैं, बहुत सारी चीज़ों को सुन के देख के उनके मन में बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो उठते हैं। फिर उनको लगता है कि ये, ये जो प्रश्न है ये कैसे शांत होंगे। तो बहुत सारी बहनों के प्रश्न जो है वो मुझे मिलते रहते हैं कमेंट के माध्यम से। तो बहुत सारी बहनें पूछती हैं कि दीदी जैसे जो हरितालिका तीज व्रत है वो आने वाला है और ऐसे में नई साड़ी अगर ना हो तो क्या हम व्रत ना रखें, और, और अगर व्रत रखें तो क्या नई साड़ी ही पहनना अनिवार्य है? साथ ही साथ किस रंग की साड़ी जो है वो हरितालिका तीज व्रत में पहनना चाहिए। बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो उथल पुथल मचाते हैं। तो पहली बात ये कि पूरे साल में एक बार हरितालिका तीज व्रत या तीजा व्रत जो है वो किया जाता है। पति की दीर्घायु की कामना को लेकर महादेव और पार्वती से विनम्र निवेदन प्रार्थना करके जो व्रत है वो धारण किया जाता है। अब हरितालिका तीज व्रत जो है उसको जब किया जाता है तो एकदम से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हम पहले से तैयारी करके रख लेते हैं। अब जैसा जिसका बजट होता है वैसे ही सब तैयारी जो है वो करते हैं। ऐसे में बहुत सारी ऐसी बहनें जो पहली बार इस व्रत को रखने वाली हैं, उनके मन में ये प्रश्न आ रहा है कि पहली बार अगर इस व्रत को रख रहे हैं तो क्या हमें नई साड़ी पहनने की आवश्यकता है, नई साड़ी ना हो तो? तो देखिए, जो भी बहनें इस साल हरितालिका तीज व्रत करना चाहती हैं पूरे नियम से पूरी विधिवत रूप से कर सकती हैं। कोई भी दो मास नहीं है, कोई भी मनमास नहीं है, ना ही कोई खरमास है। पूरी विधिवत रूप से आप हरितालिका तीज या तीजा व्रत जो है वो उठा सकती हैं। कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं है। बशर्ते आप व्रत तभी उठावें जब आपका शरीर सामर्थ्य के अनुसार है और आप व्रत कर सकें तब, क्योंकि ऐसा नहीं होता है इस व्रत में कि आज उठा लिया कल छोड़ दिया, कल उठा लिया परसों छोड़ दिया। ये जो व्रत है ये कंटिन्यू किया जाता है। और हमारे यहाँ बड़े बुजुर्ग माताएं बहनें कहती हैं कि जब तक शरीर में प्राण है तब तक इस व्रत को करना चाहिए, और अगर इस व्रत को नहीं कर पा रहे हैं तो व्रत का उद्यापन किया जाता है। साथ ही साथ इस व्रत को किसी दूसरे को अगर दान में दिया जाता है तो उसे सोने या चांदी की कोई चीज़ बनवा के इस व्रत को दिया जाता है, और जो भी इस व्रत को करता है उसी उसी प्रकार से व्रत करता है जिस प्रकार से जिस व्यक्ति ने उसको दिया है, क्योंकि नियम जो है वो बहुत कठिन है और जो व्रत है वो भी बहुत कठिन है। तो जो व्रत है वो ऐसे ही आप किसी के देखा दूनी में बिल्कुल भी ना उठावें, आपका मन हो और आप कर सकें, सक्षम हैं तो ही आप इस व्रत को उठाएं। बात रही नई साड़ी की, तो नई साड़ी पहनने का कोई विधान नहीं है। कहीं भी किसी भी धार्मिक ग्रंथ, पुस्तक, किसी भी चीज़ में ऐसा वर्णन नहीं है कि नए वस्त्रों को धारण करना चाहिए ना। ऐसा वर्णन है कि साफ सुथरे स्वच्छ वस्त्रों को धारण करना चाहिए और कभी भी ऐसा नहीं लिखा होता है कि नहीं आपको नए वस्त्र धारण करने। किसी भी पूजा में, किसी भी व्रत में, किसी भी पुस्तक, किसी भी ग्रंथ में ऐसा वर्णन नहीं किया गया कि आपको नए वस्त्र पहनने। जो बहनें इस साल पहली बार इस व्रत को उठाएंगी वो बहनें अपनी शादी का लहंगा, अपनी शादी की साड़ी या अपनी शादी का जोड़ा जो भी है वो पहन सकती हैं। अगर आप नहीं पहनना चाहती हैं तो आपके मायके से साड़ी आ सकती है, वो लोग दे सकते हैं। आपका पहला त्यौहार है तो आप ले सकते हैं और पहन भी सकते हैं। बहुत सारी बहनें जिनके माता-पिता अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनको नहीं दिला सकते हैं, आपको उनको बिल्कुल भी परेशान नहीं करना है कि नहीं हमको चाहिए। आपकी शादी में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो खर्चा हुई हैं, अब उनका अगर बजट नहीं बन रहा है तो आपको उनको परेशान नहीं करना है। आपको अगर नई साड़ी पहननी ही है तो आप अपने खुद के पैसों से, पति के पैसों से, ससुराल वालों के पैसे से खरीद के पहन सकती हैं अगर आप पहनना चाहती हैं तो। नहीं तो जो भी वस्त्र हैं शादी के वो आप पहन के इस व्रत को पूरी विधि पूर्वक जो है वो कर सकती हैं। अब जो मान लीजिए बहनें पहले से ही करती चली आ रही हैं और किसी से सुन लिया कि नहीं हर बार नई साड़ी जो है वो धारण की जाती है, तो बिल्कुल भी नहीं। मेरा यही मानना है, चाहे आप इस व्रत को पहली बार उठा रही हैं, चाहे आप कंटिन्यू इस व्रत को करती चली आ रही हैं हरितालिका तीज व्रत, आप साफ स्वच्छ शुद्ध साड़ी जो है वो पहने। मान लीजिए कि जो शुद्धि का मतलब मेरे यहाँ पे ये है कि अगर आपने पीरियड्स वगैरह में पहनी हो तो वो साड़ी जो है वो आपको पूजा के दौरान नहीं पहननी चाहिए। आप किसी भी साड़ी को ले लें, अगर आपकी महंगी है तो ड्राई क्लीन करवा लें, अगर आप घर पे धो सकती हैं तो धो लें, साफ़ सुथरी कर लें और वही साड़ी जो है वो आपको धारण कर लेनी चाहिए। नई साड़ी का कहीं भी विधान जो है वो नहीं है, तो आपके पास जो भी साड़ी है साफ़ स्वच्छ साड़ी जो है वो आपको धारण कर लेनी चाहिए। अब बात आती है कि जो साड़ी है वो हमें किस रंग की पहननी चाहिए। तो देखिए हरितालिका तीज व्रत में वैसे अगर आप पहन सकते हैं तो हरी साड़ी पहने, हरी चूड़ियाँ पहने, ये बहुत शुभ माना जाता है। लेकिन किसी कारणवश आप हरी नहीं पहन सकते हैं तो उससे मान लीजिए कि आपकी कोई पीली साड़ी है, आपकी कोई लाल साड़ी, उसमें थोड़ा सा हरा ब्लाउज, जैसे अभी कंट्रास्ट में बहुत सारी चीज़ें जो हैं, मान लीजिए साड़ियाँ जो हैं वो चल रही हैं तो ब्लाउज रंग अलग जो है वो दे दिया जाता है, साड़ी अलग। तो अगर आपका ब्लाउज हरा है तो भी आप पहन सकती हैं। लेकिन अगर हरा आपके पास नहीं है दूर दूर तक तो कोई ऐसा नहीं है कि नहीं आपको पहनना ही है। फिर आप लाल साड़ी, पीली साड़ी, गुलाबी साड़ी या आप मरून साड़ी, गुल ऑरेंज साड़ी, मतलब इस तरीके की साड़ियाँ पहने जो पूजा में पहनने से एक तरीके से सकारात्मकता जो है वो आपके चेहरे पे झलके, ऐसी साड़ी जो है वो आपको पहननी चाहिए। अब जैसे मान लीजिए बहुत सारी बहनों के ये भी प्रश्न आते हैं कि दीदी काली नीली साड़ी नहीं पहननी चाहिए, तो देखिए जो हम मान लीजिए जैसे शनिदेव की पूजा करते हैं तो काली साड़ी पहनने का जो नियम है वो बताया गया, लेकिन जब हम महादेव की पूजा करते हैं या किसी भी देवी देवता की पूजा करते हैं तो काली साड़ी, डार्क नीली साड़ी, ऐसी साड़ियाँ पहनने का विधान नहीं है। तो कोशिश करिए कि आपको नीली या काली साड़ी जो है वो पूजा में नहीं पहननी चाहिए। फिर भी बहुत सारी बहनें हैं जो प्रश्न करती हैं कि दीदी मेरे पास पीली साड़ी है या लाल साड़ी है या मरून साड़ी है, लेकिन उसमें एक जो धारी है वो काली से भी गई है या एक धारी जो है वो नीले से गई है, लेकिन हमने पूरा मन बना लिया कि हमें वही साड़ी पहननी, तो कोई दिक्कत नहीं है। साड़ी में है बहुत सारे कलर हैं तो आप पहन सकते। बहुत सारी बहनें ये भी प्रश्न कर रही हैं कि दीदी शादी की चुनरी जो है वो क्या करें, तो शादी की चुनरी अगर आपके पास है, वैसे मैंने डिटेल वीडियो डाला है, अगर आपने नहीं देखा तो देखिए। मैं यहाँ पे भी थोड़ी सरसरी नज़र में आप सबको बता दे रही हूँ कि अगर आपके पास शादी का चुन्नी है या शादी का दुपट्टा, शादी का शॉल है तो आपको ज़रूर डालना चाहिए। भले ही आप पूरा दिन ना डालें, आप कहीं ना डालें, लेकिन जिस समय आप प्रदोष काल की पूजा करें, शाम की पूजा करें, उस समय आपको शॉल जो है वो सर से डाल के ही पूजा पाठ जो है वो करना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास नहीं है, आप परदेश आ गई हैं, वो साल जो है या चुनरी है वो घर पे ही छोड़ के आई हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। साड़ी का जो पल्लू है वो आपको अपने सर पे रखना चाहिए। अगर आप सूट पहन रही हैं तो सूट का पल्लू आपको अपने सर पे रखना चाहिए, सर ढाँक के ही पूजा पाठ जो है वो करना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखें। बाकी जो भी आपके मन में प्रश्न और आते हैं आप मुझे कमेंट में पूछिए, मैं आपके सब प्रश्नों का जवाब जो है वो ज़रूर दूंगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहा होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करके। सभी माताओं बहनों को हरितालिका तीज व्रत की ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान महादेव आपकी जोड़ी हमेशा सलामत रखें, यही कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं समाप्त कर रही हूँ। दोस्तों जय माता दी।